हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, एक फिर से आपका स्वागत है और tiger king चैप्टर के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट आज क्वेश्चन लेकर आया हूँ आपके लिए। इससे पहले इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन आपको दे चुका हूँ, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाला है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, do you think the author of the story the tiger king has faith in astrology? अब यहाँ पर ये एस्ट्रोलॉजी क्या होती है कि आपको लगता है कि जो ऑथर का विश्वास था भविष्यवाणी में, तो give reason in support of your answer. तो आपको अपना आंसर बताने के साथ साथ उसका रीजन भी देना है। तो the state astrologer believes that the hour of the bull, यानी जिसको हम टॉरस बोलते हैं, the sign under which the prince is born and the tiger जो कि साइन उसका होता है Leo, they are enemy towards each other. ये सब किसका मानना है? स्टेट एस्ट्रोलॉजर का मानना है कि जिस साइन के अंडर प्रिंस यानी जो राजकुमार पैदा हुए हैं वो टाइगर और बुल जैसे जो है दोनों ही ऑपोजिट हो जाते हैं। वो बुल और में पैदा हुए हैं और टाइगर उनका दुश्मन होता है। So the prince should beware of tigers. तो इसलिए राजा राजकुमार को टाइगर से बच के रहना है। तो the king's death through a tiger shows that Kalki believes in astrology. और जैसे कि फिर बाद में राजा की जो डेथ हो जाती है टाइगर के द्वारा, तो इससे पता लगता है कि हाँ वो एक्चुअल में काल्की जो है बिलीव करते हैं किसमें, एस्ट्रोलॉजी के अंदर, इसलिए उन्होंने यह एस्ट्रोलॉजर का मेंशन हंड्रेड परसेंट किया हुआ है। क्वेश्चन नंबर टू है, how was the tiger king brought up. अब जैसा कि हमें स्टोरी में पता लगता है कि राजकुमार जब पैदा होते हैं तो बहुत छोटे होते हैं, लेकिन उसके बाद बीस साल की एज तक उनका जो पालन पोषण किस तरीके से किया गया था जब तक वो राजा नहीं बने, तब तक तो उनकी किंगडम कोर्ट ऑफ वर्ड्स के अंडर थी, लेकिन जब वो खुद बीस साल के हो जाते हैं उससे पहले हम देखें तो as a child the tiger king was brought up by an English nanny and tutored in English by an English man. एक तो उनको जो है इंग्लिश नैनी ने और साथ में पढ़ाया किसने, एक इंग्लिश मैन ने, और he was given the milk of an English cow, English गाय का ही दूध दिया गया। Like many other Indian princesses he watched only English movies, और उन्होंने दूसरे राजकुमारों की तरह सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश मूवीज ही देखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the state astrologer say he would do if the hundred tiger were also killed. अब जैसे राजा ने बोला कि चलो ठीक है, मैं मानता हूँ आप मुझे कह रहे हो कि हंड्रेड टाइगर से बच के रहना है मुझे, और अगर मैंने हंड्रेड टाइगर भी मार दिया तो फिर, तो स्टेट एस्ट्रोलॉजर का क्या रिप्लाई था? The state astrologer was sure sure of his veracity of his prediction. वो कहते देखिए जो मेरी भविष्यवाणी है ना वो तो हंड्रेड परसेंट सच्ची होने वाली है, ये झूठ हो ही नहीं सकती। और उन्होंने इसलिए अनाउंस किया that he would cut off his ceremonial tuft. कहते मेरी जो ये चोटी है ये मैं कट कर लूँगा, अपने बाल छोटे कर लूँगा, इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊँगा, अगर राजा किसी भी तरह से हंड्रेड टाइगर को मारने में सक्सेसफुल होते हैं तो। The import of his words was that, अब वो कहते हैं कि जो उसके शब्दों का असर ये था कि it was inevitable that the Maharaja's death would be caused by the hundred tiger. और ये कहीं ना कहीं से ऐसा लग रहा था कि वाकई महाराज की जो डेथ है वो हंड्रेड टाइगर से ही होने वाली थी, क्योंकि जो शब्द एस्ट्रोलॉजर ने बोले उसमें कहीं ना कहीं दूसरों को कॉन्फिडेंस लग रहा था। वो अलग बात है कि चलो हमें बाद में पता लगता है कि उनकी तो डेथ ही पहले हो जाती है।
क्वेश्चन फोर है, do you, do you find any element of irony in the statement it was a celebration time for all the tigers inhabiting Pratibandhpuram? इस पूरी स्टेटमेंट के अंदर आयरनी का एलिमेंट कहाँ है? देखिए आयरनी क्या होती है, जो सिचुएशन गिवन होती है उसका मीनिंग उससे बिल्कुल हटके होना। तो देखिए सेलिब्रेशन टाइम कैसे हो सकता है टाइगर्स के लिए? Kalki writes that it was a celebration time for the tigers of the state because tiger hunting by anyone except the Maharaja was banned. एक प्रोक्लेमेशन अनाउंस होती है to this effect stated that if anyone dare to even fling a stone, कि अगर किसी ने एक पत्थर भी टाइगर की तरफ फेंका तो उसकी पूरी की पूरी जो वेल्थ या प्रॉपर्टी है वो जब्त कर ली जाएगी। कॉन्फिस्केटेड क्या होता है, जब्त कर लिया जाना। However it was no celebration time for the tigers because the king indulged in systematic wiping out of the tigers. राजा जो है इन्वॉल्व हो चुका था सिस्टमेटिक तरीके से बिल्कुल टाइगर्स को ख़त्म करने में। And thus the statement is ironical, और इसीलिए हम कहेंगे ये स्टेटमेंट बिल्कुल आयरॉनिकल है, इसमें कहीं भी सच्चाई वैसी नहीं लगती जैसी दिखती है। क्वेश्चन फाइव है, What proposal did the British officer secretary give to the Maharaja? Did the Maharaja agree to his proposal? Why, why not? तो जो ब्रिटिश ऑफिसर का सेक्रेटरी है उसने एक मैसेज भेजा था महाराजा को अपने दीवान के through that Maharaja could actually kill the tiger and then allow the British officer to get himself photographed while holding the gun and standing over the tiger's carcass. वो कहते हैं चलो ठीक है, आप मार लीजिए टाइगर को, बस जो ब्रिटिश ऑफिसर है वो सिर्फ फोटोग्राफ ले लेगा, गन हाथ में पकड़े हुए उस टाइगर के डेड बॉडी के पास खड़े हुए। However the Maharaja was resolute, Maharaja तो डिटरमाइंड थे कि वो किसी को भी अलाउ नहीं करेंगे, इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया। और doing so would mean that the other officers would also come with similar demands of tiger hunting. कहते हैं कि देखो अगर आज आपको अलाउ कर देता हूँ तो कल को कोई और ना कोई आ जाएगा ब्रिटिश ऑफिसर कि उनको भी टाइगर हंटिंग करनी है, तो इसलिए बिल्कुल मना ही कर दिया राजा ने। तो अब क्वेश्चन सिक्स है, why did the Maharaja and the Diwan of the state decide to send gifts of expensive diamond rings to the Duraisani? अब कैसे, क्या रीजन था कि जो महाराजा है और दीवान है उन्होंने दुराईसानी यानी जो ब्रिटिश ऑफिसर की वाइफ है, यहाँ पर दुराईसानी का मतलब है ब्रिटिश ऑफिसर की वाइफ को वो रिंग्स भेजने का प्लान आउट किस लिए किया है? तो Maharaja had annoyed the visiting British officer over the issue of tiger hunting and stood in danger of losing his kingdom itself. कि उसने पहले तो उसको गुस्सा दिला दिया, फिर उसकी किंगडम का खतरा हो गया। So the Maharaja and the Diwan decided to placate and pacify the officer. और वो कैसे हो सकता था ऑफिसर को शांत करना, उसकी वाइफ को ब्राइब दे दो, थोड़ी रिश्वत दे दो, कुछ गिफ्ट वगैरह भेज दो, डायमंड रिंग वगैरह। लेकिन the wife of British officer जो है वो क्या करती है कि वो एक राजा की एक्सपेक्टेशन से हट के she kept all the rings और उसको एक नोट ऑफ thank भेज दिया। अब चाहे महाराजा किसी तरह, अ, अपनी किंगडम तो बचा लेते हैं, लेकिन उनको जो है तीन लाख की बिना बात की जो चपत लग जाती है। देखो थ्री लाख रुपीज़ का जो है सारा का सारा बिल आता है इसका, और अपनी किंगडम को इस तरह वो बचा पाए थे।
What were the two restricting outside forces that checked the kings in those days from doing exactly what they wished? अब वहाँ पर उस टाइम हम कह सकते हैं कि टू रेस्ट्रिक्टिंग फोर्सेस हैं जो राजा की हर हरकत के ऊपर नज़र रखती थी, क्योंकि इंडिया उस टाइम ब्रिटिश के अंडर था। तो वो कौन-कौन सी आउटसाइड फोर्सेस हैं? एक तो ब्रिटिशर हैं और दूसरा है Indian National Congress. The kings would not afford to annoy the Britishers for fear of losing their kingdom, and in the event of excessive discontentment among their subjects they could fall a prey to the Indian National Congress. तो कहीं ना कहीं अगर ऐसा होता कि अगर ये सेटिस्फाई ना कर पाते अपनी जनता को तो वो पूरी की पूरी किंगडम जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के हाथ में चली जाती थी उस टाइम। ब्रिटिशर्स को भी एनॉइड करना तो कोई पॉसिबल नहीं था उस टाइम। क्वेश्चन 8 है, what is the significance of the improbable incident narrated by the author that Khader Mian Sahib और Veerasamy Naicker every inch of man beings were both famed for their ability to swallow sheep whole. अब यहाँ पर वो उनको सुनने में आता है कि ये पूरा का पूरा जो है शीप खा जाते हैं, खादर मियान साहिब और वीरास्वामी नायकर। तो हम कहेंगे no human beings can swallow a sheep whole, कोई भी इंसान जो है पूरी की पूरी शीप को तो नहीं खा सकता। However the author introduces this incident to enhance her atrociousness in the story. और आफ्टर ऑल अगर देखें तो जो शॉर्ट स्टोरी है वो डील करती है the death of 100 living creatures. So thus the author aims at adding to the gruesomeness of the atmosphere of the story by narrating this incident. जानबूझ के थोड़ा सा एटमॉस्फेयर को और हॉरिबल बनाया गया, डरावना सा बनाया गया कि वा-, वाकई ऐसा कुछ था एक्चुअल में, और वो चाहे सच में नहीं भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did Maharaja order the Diwan to double the land tax and how did the Diwan respond to this order? अब देखिए यहाँ पर महाराजा ने ऐसा क्यों बोला कि भाई लैंड टैक्स को डबल कर दो, तो क्या रीजन था? The Maharaja called the Diwan and ordered him to immediately double the land tax of the villagers who had informed him of a tiger in the forest, because despite his best efforts he was unable to locate the beast. वो कहते देखो मेरे तो पूरी कोशिश करने के बाद भी मैं जानवर को ढूंढ नहीं पाया, तो मुझे जिन्होंने बोला है उन विलेजर्स का तो आप लैंड टैक्स डबल कर दो। इससे क्या हुआ, जो infuriated and frustrated the Maharaja, Maharaja बहुत गुस्सा में थी, दीवान भी डरा हुआ था out of his wits, and requested the king to review his orders because the doubling of taxes would result in widespread discontentment among the people and there was a grave danger of the state falling a prey to the Indian National Congress. वो कहते हैं नहीं नहीं ऐसा ना हो कि कहीं ये पूरी की पूरी स्टेट जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के हाथों में चली जाए। तो वो समझाने की कोशिश भी करता लेकिन महाराज गुस्से में थे। अब चलते हैं क्वेश्चन 11 के लिए। Why does the author choose to present a weakling and an apology for a tiger to act as the king's 100 victim? अब देखिए सिंपल सी बात है, जैसे वो राजा, अ, के सामने वो टाइगर आता है तो उस टाइम ऐसा लगता है जैसे कि बड़ा ही एक दुबका सा, डरा डरा सा नहीं। The author wants to make the Maharaja the laughing stock of every उसका मतलब क्या है कि देखो, राजा को एक लाफिंग स्टॉक बनाने के लिए उसके सामने हंड्रेड टाइगर को इस तरह से प्रेजेंट किया गया है। Hence an emaciated and lamb like tiger is made to stand before him और हंड्रेड टाइगर एक डरपोक सा जैसे भेड़ के बच्चे की तरह डरा डरा सा उसके सामने छोड़ दिया जाता है। The irony of the whole situation is that the tiger of ninety the killer of ninety nine tigers fails to kill it and becomes an object of ridicule और उसका इफ़ेक्ट क्या होता है कि वो दूसरों के सामने इसी का एक मज़ाक बन जाता है, यानी खुद ही जो है लोगों के सामने मज़ाक बन जाता है महाराज कि हंड्रेड टाइगर को नहीं मार पाए। अब ये लॉन्ग क्वेश्चन देखिए the story is a satire on the conceit of those in power how does the author employ the literary device of dramatic irony in the story Dramatic irony involves a situation in a play or a narrative in which the audience shares the author's knowledge of which a character is ignorant. अब देखिए, जो चीज़ हम जानते हैं लेकिन कैरेक्टर को नहीं पता होती। The character acts in a way grossly inappropriate to the actual circumstances and expects the opposite of what fate holds in store for him. अब उसको नहीं पता कि मेरे साथ क्या होने वाला है। तो यहाँ पर आप देखिए, जब भी हम कोई ऐसी सिचुएशन देखते हैं जैसे महाराज को नहीं पता था कि वो क्या कर रहे हैं, लेकिन जो पढ़ने वाले हैं उनको पता है कि हाँ इस कहानी में क्या हो रहा है। तो Kalki has made a very skillful use of dramatic irony in the story. After killing the first tiger the king flaunt, तो राजा जो है खुशी खुशी जो है उसको पूरा फ्लॉन्ट करता है, दिखा, दिखाता है दुनिया को और इसकी डेड बॉडी को दिखाता है कि और एस्ट्रोलॉजर के सामने शो करता है कि देखो is more powerful than the tiger. However the astrologer warns the king that he should be careful with the hundred tiger. तो the king chooses to prove the astrologer wrong once again and makes frantic efforts to kill hundred tiger. So thus having shot at the old tiger, the king, the tiger king believes he has killed the hundred tiger, but the reader soon comes to know that the emaciated tiger does not get killed but only faints. So however, basking in his glory uh, of having disapproved the prediction, the king is ignorant of what lies in his future. अब देखो उसको नहीं पता कि उसको तो लगा उसने हंड्रेड टाइगर मार दिया है और उसने प्रेडिक्शन को रॉन्ग प्रूव कर दिया, लेकिन नो वन नोज कि फ्यूचर में इसके साथ क्या होने वाला है। A mere sliver on the wooden tiger's body causes his dramatic death, and quite ironically, the hundred tiger kills the king instead of the astrologer's prediction stands vindicated. अब देखो एस्ट्रोलॉजर की प्रेडिक्शन तो झूठ प्रूव नहीं हुई, लेकिन राजा की डेथ हो जाती है। तो वो the reader and the author leave a sigh of relief at the death of the cruel king. So thus, through a powerful use of dramatic irony, Kalki satirizes those powerful people who go to any extent to satisfy their ego. यानी जो लोग अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए किसी भी हद तक जाते हैं, तो काल्की जो है वो राजाओं के बारे में यहाँ पर स्टोरी में बात कर रहे थे। तो इन्हीं क्वेश्चन के साथ इस वीडियो को स्टॉप करूँगा but tomorrow I am going to bring another chapter और वो है आपका journey to the end of the earth जिसकी एक्सप्लेनेशन और फिर आपको क्वेश्चंस बहुत जल्द दे दूँगा। So keep on watching Taran Sir Classes और साथ में आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं उसका भी लिंक अवेलेबल होगा। So have very nice day.